अस्सलाम दोस्तों, स्वागत है आप सबका SKY Tech चैनल में और आज मैं फिर लेके आया हूं Saudi Arab की कुछ खास और लेटेस्ट अपडेट जो कि Saudi Arab के वर्कर्स लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसीलिए आप देखते रहिए वीडियो को एंड तक और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले तो आप वीडियो को लाइक करिए और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं तो ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप लोगों तक हमेशा पहुंचती रहेंगी। दोस्तों, सबसे पहली अपडेट है हमारी उन लोगों के लिए जो लोग इस वक्त पर इंडिया छुट्टी पर गए हुए हैं, क्योंकि इंडिया की DGCA की तरफ से यानी कि इंडिया की सिविल एविएशन अथॉरिटी की तरफ से बताया गया है कि अगर आप इस टाइम पर सफ़र करते हैं तो फिर चाहे आप एयरपोर्ट पर हों या फिर आप फ़्लाइट में, मास्क लगाना मैंडेटरी है। ठीक है, मास्क ऊपर होना चाहिए नाक के ऊपर। अगर आप मास्क नहीं लगाते हैं तो फिर आपको फ़्लाइट के अंदर जाने नहीं दिया जाएगा या फिर आपको एयरपोर्ट पर ही रोक लिया जाएगा। तो जितने लोग भी इस टाइम पर छुट्टी पर हैं, अगर वो जब वापस आने लगे तो इस बात का ध्यान रहे कि मास्क अपने साथ में ज़रूर साथ में ले जाना, क्योंकि मास्क मैंडेटरी कर दिया गया है। पहले भी था लेकिन इस टाइम पर थोड़ी सख्ती कर दी गई है क्योंकि कोरोना बढ़ रहा है। और दोस्तों, अगली अपडेट है हमारी Saudi Arab की सिविल डिफेंस की तरफ से। Saudi Arab की सिविल डिफेंस ने वार्निंग दी है लोगों को और ये वार्निंग जो है Saudi Arab में जितने लोग भी गाड़ी चलाते हैं सभी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए, इस टाइम पर गर्मी का मौसम है, बाहर काफ़ी ज़्यादा गर्मी रहती है, 40 से 45 से 48 तक के टेम्परेचर पहुंच जाता है। इसीलिए Saudi Arab की जो सिविल डिफेंस है उसने बताया है कि अगर कोई गाड़ी चलाता है और गाड़ी कहीं पार्क करता है, चाहे वो धूप में पार्क करे चाहे छाँव में, लेकिन अगर आप बाहर पार्क करते हैं तो गाड़ी के अंदर ये चार चीज़ें बिल्कुल ना रखें, नहीं तो आपका नुकसान भी हो सकता है और फ़ाइन तो आपको लग ही सकती है। अब वो चार कौन-कौन चीज़ें हैं जिसे Saudi Arab की सिविल डिफेंस ने मना किया है, वार्निंग दी है रखने के लिए। नंबर एक पर है लाइटर, जिससे आप सिगरेट जलाते हैं, लाइटर। और दूसरा है बर्नर, जिससे कोई भी चीज़ जलाई जाती है, इस टाइप का दिखता है बर्नर, ये रखते हैं या फिर लाइटर रखते हैं। और तीसरी चीज़ है वो जो गैस वाला परफ्यूम आता है, कंप्रेस्ड एयर उसमें होती है नाइट्रोजन, वो रख वो नहीं रख सकते हैं। और चौथी चीज़ है सैनिटाइज़र, इसको भी आप अपनी गाड़ी के अंदर नहीं रख सकते हैं। दोस्तों, दरअसल होता क्या है कि जो गाड़ी है आपकी, जब आप उसे धूप में पार्क करते हैं तो जब वो खड़ी होती है, चारों शीशे उसके बंद रहते हैं, तो उसके ऊपर ग्रीन हाउस इफेक्ट लगना स्टार्ट हो जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि अगर बाहर 40 डिग्री टेम्परेचर है तो अंदर 60 से 70 डिग्री तक का टेम्परेचर पहुंच जाता है। अब इतने टेम्परेचर पे कोई भी एक्सप्लोजिव जो है वो एक्सप्लोड कर सकता है, विस्फोट कर सकता है, फट सकता है। तो इसी वजह से आपका तो नुकसान हो ही जाएगा अगर आपके गाड़ी के अंदर लाइटर रखा है और इतने ज़्यादा टेम्परेचर की वजह से वो ब्लास्ट कर जाता है तो गाड़ी का तो नुकसान होगा ही, साथ में जो बगल में गाड़ी खड़ी है उनका भी नुकसान हो सकता है। इसीलिए Saudi Arab की जो सिविल डिफेंस है उसने इन चार चीज़ों को आपकी गाड़ी के अंदर रख कर उसे पार्क करने के लिए मना किया है। और दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि जितने लोग भी Saudi Arab में रहते हैं उन लोगों को ये बात पता होगी कि Saudi Arab में इस वक्त काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से चेंजिंग हो रही है। Saudi Arab अब वेस्टर्न कल्चर की तरफ बढ़ रहा है, मॉडर्न होता जा रहा है। अब इसमें खाना पीना रहना हर एक चीज़ में चेंजिंग आ रही है। जो क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान है उनकी तरफ से काफ़ी चीज़ें चेंज की गई हैं।
तो अब आप लोगों के मन में ये सवाल आ रहा होगा कि जब वेस्टर्न कल्चर को ये लोग अट्रैक्ट करना चाहते हैं तो फिर क्या ये जो हिजाब पहना जाता है जिसे Saudi Arab में अबाया कहते हैं, क्या इसको पहनना ज़रूरी है या इसका भी कानून हटा दिया गया है? तो दोस्तों इसके बारे में मैं आप लोगों को बता दूं कि मोहम्मद बिन सलमान का कहना है और Saudi Arab की जो कानून व्यवस्था है उसका कहना है कि अगर कोई लेडीज़ जो है, लेडी अबाया नहीं पहनती है, बाहर निकलती है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, यानी कि अब ये कंपलसरी नहीं है। कोई भी लेडी बाहर निकले, कोई जितनी भी लेडीज़ हैं अगर वो बाहर निकलती हैं तो अगर वो अबाया यानी कि हिजाब ना पहने तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन उसके पीछे ड्रेस कोड बताया गया है कि ड्रेस कोड जो होना चाहिए वो फुल पूरी बॉडी ढकी होनी चाहिए और जो आस्तीन है उसकी वो यहाँ कलाइयों तक की होनी चाहिए, यानी कि वेस्टर्न कल्चर पूरी तरह से ना हो। वैसे आप लोगों को ये बात पता होगी कि आगे चल के ये भी हटा दिया जाएगा, लेकिन हिजाब मैंडेटरी कंपलसरी नहीं है Saudi Arab में। आप लोगों ने जो लोग Saudi Arab में मेजर सिटी में रहते हैं जैसे रियाद, जिद्दा, दम्माम, उन लोगों को मालूम होगा कि मॉल्स में, पार्क्स में लेडीज़ जो रहती हैं, काफ़ी ज़्यादा लेडीज़ ऐसी हैं जो अबाया नहीं पहनती हैं। तो आप लोगों के सवाल का जवाब मिल गया होगा आप लोगों को कि Saudi Arab में अबाया यानी कि हिजाब मैंडेटरी यानी कि कंपलसरी यानी कि ज़रूरी नहीं है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।